हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हमारे स्मार्टफोन में जो नेविगेशन सिस्टम का यूज़ होता है वो कौन से कौन से होते हैं, कौन से कौन सी चिप्स की नेविगेशन हमारे लगी हुई हैं, बेसिकली फ़ोन्स में मिलती हैं, जो हाई एंड में मिलती हैं। तो सबसे पहले आप जैसे जानते ही हैं, सबसे जो पॉपुलर है वो है GPS. GPS सभी के फ़ोन में, स्मार्टफोन्स में मिल जाती है, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन है और बहुत ही पुरानी है और अब लेटेस्ट फीचर से एम्बेडेड है, तो इस करके आपको मिल जाएगी। उसके बाद हम देखेंगे तो glonass आपके फ़ोन में भी मिल जाती है, जो मिड रेंज है उनमें भी और हाई एंड है उनमें भी। bds अभी ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ है, bds बेसिकली आपको कम मिलेगा देखने के लिए, तो इसके बारे में हम डिटेल्स में जानते हैं दोस्तों। तो हम इसके बारे में जैसे देख सकते हैं कि gps का मतलब होता है global positioning system, जैसा कि आप सब मोस्टली सब जानते ही होंगे। बट ये हुआ कैसे था, ये किसके लिए लॉन्च हुआ था? ये सबसे पहले लॉन्च हुआ था एयरफोर्स, जो मिलिट्री वाले होते हैं, ये यूनाइटेड स्टेट की ए, कि ने ही बनाया था बेसिकली उनके लिए, मिलिट्री वालों के लिए। बट 1986 के बाद ये पब्लिकली आपको प्रोवाइड करा गया। बट उसके बाद टू थाउजेंड, 2000 में ये प्रॉपरली आपको पब्लिक के लिए बना दिया गया था। तो इसकी टोटल सैटेलाइट की बात करें वो है 32, जो अभी तक 31 आपके ऑर्बिटल में मिलेंगी। बट और इसकी हम बात करें एक्यूरेसी की, तो 5 मीटर्स के अंदर आपको प्रोवाइड करेगा कि आप 5 मीटर्स के दायरे के अंदर आपको एक्यूरेसी देगा ये आपको GPS बेसिकली। तो बहुत ही कॉमन और अच्छा फीचर आपके फ़ोन में हम देखते हैं, जैसे हम मैपिंग में करते होंगे तो वो आपको मिलता है। और बेसिकली इसकी कवरेज आपको ग्लोबली मिलती है, जैसे ऑब्वियसली अब यूएसए का ही एक gps है तो आपको इंडिया में भी आपको बैठे बैठाए आपको एक्यूरेसी से आपको सारा नेविगेशन करता है, तो इसकी ग्लोबली आपको कवरेज मिलेगी। जो उसका लॉन्च फर्स्ट लॉन्च हुआ था वो था फरवरी में 1978 में, आज से 39 ईयर्स पहले। और इसकी ऑर्बिटल हाइट की बात करें तो है, इसकी ऑर्बिटल हाइट है 20,180 किलोमीटर्स। तो बेसिकली ये तो था gps के बारे में, इसकी क्या-क्या सैटेलाइट्स हैं और इसकी क्या-क्या आपको मिलेंगी। तो इसकी बेसिकली लॉन्चेस भी थर्टी सेवेंटी टू हो चुकी हैं और आपको जो 31 आपको मिलेंगी इसकी ऑर्बिट में। बेसिकली अब glonass के बारे में देखें तो glonass का फुल फॉर्म होता है Global Navigation Satellite System. तो ये basically Russian satellite system, navigation satellite system होता है। तो ये बेसिकली उनके लिए ही बना था, जो ये डिफेंस फोर्सेस के लिए बना था। बट ये उसके बाद ये पब्लिकली यूसेज के लिए आपको दे दिया गया था। तो इसकी जो कवरेज है, इसकी भी कवरेज ग्लोबली आपको मिलेगी, क्योंकि glonass आपको मिड रेंज में भी मिल जाता है आज की डेट में। और इसकी एक्यूरेसी की बात करें 4.5 मीटर से लेकर 7.4 मीटर्स तक आपको इसकी एक्यूरेसी का पता लगा सकते हैं, आपको कहाँ पे है नेविगेट होंगे। और टोटल सैटेलाइट्स की बात करें तो 27 इसकी टोटल सैटेलाइट्स हैं। जो उसकी फर्स्ट लॉन्च हुआ था वो हुआ था अक्टूबर 1982 में, और जो लास्ट लॉन्च हुआ है वो है मई 28 2016 के अंदर। तो बेसिकली इसकी हम अगर हम ऑर्बिट की बात करें तो इसका ऑर्बिटल हाइट होगी 19,130 किलोमीटर्स। तो ये उससे कम है ऑर्बिटल हाइट इसकी gps के मुकाबले। तो ये आपको सब मिड रेंज फ़ोन में भी आपको glonass मिल जाता है जो रशियन का है। बेसिकली bds की बात करें तो bds का मतलब होता है beidou सैटेलाइट सिस्टम, और ये चाइनीस का चाइनी चाइना का ही है बेसिकली, चाइना का नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है। तो बेसिकली इसकी जो टोटल सैटेलाइट्स हैं वो थर्टी फाइव सैटेलाइट्स हैं। जो आपको जो सैटेलाइट्स मिलेंगी ऑर्बिट पे वो ट्वेंटी वन सैटेलाइट्स हैं आज के टाइम पे। और बेसिकली हम देखा जाए तो इसमें जो आपका जो फर्स्ट फर्स्ट लॉन्च हुआ था, फर्स्ट लॉन्च हुआ था थर्टी अक्टूबर टू थाउजेंड के अंदर। तो ये अभी इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, आपको हाई एंड फ़ोन में ही मिलेगा। और इसकी जो लास्ट लॉन्चिंग हुई है वो है ट्वेल्व जून को दो हज़ार सोलह के अंदर। तो बेसिकली हम देखा जाए तो इसकी एक्यूरेसी इतनी खास नहीं है, टेन मीटर्स के अंदर बताता है। बाकी दूसरे की सैटेलाइट्स के देखें जैसे जैसे अपग्रेड होंगे तो ये हम इसका देख सकते हैं कि आने वाले टाइम पे वैसे तो इंडिया ने भी बना दी है, बट अगर हम देखें तो ये आज की डेट में आपको चिप्स में मिल जाती हैं, आपके स्मार्टफोन्स में मिल जाती हैं, हाई एंड फ़ोन में bds भी मिल जाएगा आपको, मिड रेंज में तो मिल ही जाएगा। तो आपको glonass वगैरह और gps तो कॉमन है ही है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलिए दोस्तों। और वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद, thank you.